नमस्कार दोस्तों, हमारी casually explained सीरीज में आपका स्वागत है। इस सीरीज में हम कुछ ऐसे साइंटिफिक टर्म्स देख रहे हैं जो हम दैनिक जीवन में अक्सर ही सुनते रहते हैं। इस वीडियो में हम निर्जलीकरण या डिहाइड्रेशन के बारे में जानेंगे। पानी हमारे जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। हमारा शरीर पानी की मदद से बहुत से काम करता है, जैसे शरीर में पोषक तत्वों का संचार, हानिकारक तत्वों को शरीर से बाहर निकालना, हार्मोन, पाचक रसों आदि का स्रावण और शरीर का ताप नियंत्रण। पर क्या आपने कभी सोचा है कि आपके शरीर में पानी की कमी हो तो क्या होगा? शरीर में पानी की कमी होने को डिहाइड्रेशन कहते हैं। यह स्थिति तब आती है जब हमारे शरीर में तरल पदार्थों और साल्ट्स की कमी हो जाती है। डायरिया, तेज बुखार, ज़्यादा पसीना और कुछ बीमारियां जैसे डायबिटीज़ आदि डिहाइड्रेशन का कारण हो सकते हैं। डायरिया और उल्टी से शरीर में थोड़े ही समय में पानी की भारी कमी हो सकती है। जले हुए लोगों में डिहाइड्रेशन जल्दी होता है क्योंकि उनकी त्वचा से तरल बहुत ही आसानी से निकल जाता है। डिहाइड्रेशन एक बहुत ही सामान्य स्थिति है जो किसी को भी हो सकती है, लेकिन बच्चों और बूढ़ों में डिहाइड्रेशन होने की संभावना ज़्यादा होती है। इसे कुछ लक्षणों से पहचाना जा सकता है, जैसे सूखा मुंह व गला, धसी आंखें, बहुत ज़्यादा प्यास, ज़्यादा पीली पेशाब, थकान व चक्कर आदि। अगर इसका इलाज ना किया जाए तो ये स्थिति खतरनाक हो सकती है। ज़्यादा समय तक डिहाइड्रेशन से urinary tract infections, kidney stones और किडनी फेलियर का खतरा हो सकता है। सोडियम, पोटेशियम जैसे इलेक्ट्रोलाइट हमारी सेल्स में सूचना भेजने का काम करते हैं। डिहाइड्रेशन से शरीर में इलेक्ट्रोलाइट की भी कमी हो जाती है और सूचना भेजने में दिक्कत आती है। डिहाइड्रेशन से खून की मात्रा भी कम हो जाती है, जिससे शरीर में ऑक्सीजन भी कम पहुंचती है। और अगर खून की मात्रा कम होती रहे तो दिमाग को कम खून मिलता है, जिससे कोमा की स्थिति आ सकती है। तो हमें डिहाइड्रेशन से बचने के लिए क्या करना चाहिए? शुरुआती लक्षण दिखने पर ओरल रिहाइड्रेशन या ओआरएस का इस्तेमाल करें। गर्मी के मौसम में ज़्यादा पानी पिएं। बुजुर्गों को प्यास महसूस करने में दिक्कत आती है तो उन्हें समय-समय पर पानी देते रहें और अगर हालत ज़्यादा खराब हो तो डॉक्टर के पास जाएं।
क्या आप भी किसी ऐसे साइंटिफिक टर्म के बारे में जानना चाहते हैं जो आप अपने दैनिक जीवन में सुनते हैं? अगर हाँ, तो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और साइंस से भरपूर ऐसे और वीडियो के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।